हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो दोस्तों, आज आप लोगों का ukpsc के द्वारा एग्जाम पेपर कराया गया था जेल बंदीरक्षक का, और एग्जाम पेपर के बाद में दोस्तों काफ़ी सारे दोस्तों के मैसेज आए थे कि सर उसका सॉल्यूशन करवा दीजिए। तो जो प्रोविजनल answerkey होती है दोस्तों वो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। और पेपर का जो लेवल था दोस्तों वह ईजी था, बहुत ईजी पेपर था, और बहुत सारे इसमें से जो प्रश्न हैं वह पहले भी ukpsc और UKSSSC के द्वारा एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। खासकर दोस्तों अगर हम उत्तराखंड की बात करें, हम हिंदी की बात करें या हम जीएस की बात करें, तो सभी सेक्शंस में ऐसे प्रश्न थे जो कि बहुत बार पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। और फिजिकल के हिसाब से दोस्तों यह पेपर बिल्कुल सरल आपका आना भी था ही, और उसी हिसाब से यह पेपर आया हुआ भी है। तो पेपर का लेवल दोस्तों बेसिक सा था, इजी पेपर था, और आप लोग अभी पेपर देखेंगे तो आप लोगों ने दिया भी होगा जिन भी अभ्यर्थियों ने, तो वो अभ्यर्थी अपने answerkey भी इस answerkey के माध्यम से मैच कर सकते हैं। बाकी पेपर का लेवल अच्छा था और बिल्कुल इजी पेपर था। अगर आपने थोड़ा बहुत भी उत्तराखंड और हिंदी और जीएस की तैयारी करी होगी तो निश्चित ही आप अच्छा स्कोर पेपर में करके आएंगे। तो अगर आप लोगों ने पेपर दिया हुआ है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताएं कि आपको पेपर कैसा लगा, कितना आपका स्कोर हो रहा है इस पेपर के हिसाब से। फिलहाल दोस्तों मैं आपको इसके आंसर्स बताने की कोशिश करूँगा। अगर आपको ऐसा लगता है किसी भी प्रश्न के उत्तर में कि इसका आंसर यह नहीं कुछ और हो सकता है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं हिंदी के बारे में। तो बादल राग किस कवि की रचना है? तो बादल राग जो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। दूसरा प्रश्न है, इनमें मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा दोस्तों कौन सा? तू। अगला प्रश्न है, इनमें उत्तराखंड के रचनाकार कौन है? तो जीत सिंह नेगी जी उत्तराखंड के इसमें से रचनाकार हो जाएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को उनकी किस पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? तो आलोक पर्व के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को। अगला प्रश्न है, ये महत्वपूर्ण और अच्छा प्रश्न है, नया प्रश्न है कि बिंद्रा नामक नाटक या जो गढ़वाली नाटक है इसके लेखक कौन है? तो डॉक्टर पुरुषोत्तम डोभाल जी इसके लेखक हैं बिंद्रा नामक गढ़वाली नाटक के। अगला हमारा प्रश्न है, उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप होने पर कौन सा अलंकार होता है? तो रूपक अलंकार दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, रिक्त शब्द के लिए उपयुक्त वाक्यांश कौन सा रहेगा? तो ये प्रश्न एग्जाम में पहले ही पूछा जा चुका है दोस्तों। तो रिक्त का जो आपका अर्थ होता है दोस्तों वह होता है क्या? पुरानी पीढ़ी द्वारा नई पीढ़ी को मिलने वाली संपत्ति, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो संपत्ति आपको उत्तराधिकार में मिलती है वह होता है रिक्त का सही अर्थ। अगला है, अज्ञ का विलोम शब्द क्या होता है? तो अज्ञ का विलोम होता है दोस्तों विज्ञ। अगला है, एच टी एम एल क्या है? तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज दोस्तों यह एक क्या होती है? वेब भाषा होती है। अगला प्रश्न है, इनमें भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो भूख दोस्तों ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसमें से क्या हो जाएगी? आपकी भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। अगला हमारा प्रश्न है, इनमें से प्रारूपण की विशेषता कौन सी नहीं है? तो देखिए दोस्तों, प्रारूपण की भाषा अलंकार युक्त होती है, यह आपका इसकी विशेषता नहीं है, क्योंकि प्रारूपण की जो भाषा होती है बिल्कुल सरल और स्पष्ट होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, समझ में आने योग्य होनी चाहिए। तो प्रारूपण की भाषा स्पष्ट है, यह विशेषता है, विषयानुकूल है, यह भी इसकी विशेषता है, और भाषा सरल हो, यह भी प्रारूपण की विशेषता है। तो कौन सी नहीं है? अलंकार युक्त हो नहीं है। अगला प्रश्न है, इनमें शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? यह प्रश्न भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो अनुग्रहित जो है यह आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो उसे वहां जाना ही नहीं था, उसके प्राण पखेरु उड़ गए, उन्नति के मार्ग में संकट भी आते ही हैं और प्रकृति की सुंदरता ने मेरा मन मोह लिया। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग दोस्तों मेरे हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए कि उन्नति के मार्ग में संकट भी आते हैं। तो नॉर्मली यह वाक्य होना चाहिए, तो संकट भी आते ही हैं की वजह से थोड़ा सा ये मेरे को अशुद्ध वाक्य लग रहा है, बाकी ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अन्य आपके सही लग रहे हैं। अगला है, इनमें से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तो इक्षु तत्सम है, बिल्कुल सही है, प्रस्तर भी तत्सम है, अज्ञ भी तत्सम है। तो जोगी इसमें से क्या है? तत्सम शब्द नहीं है। जोगी क्या है? यह तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है योगी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? चक्रपाणि यानी कि चक्र को धारण करने वाला अर्थात भगवान विष्णु, वीणापाणि वीणा को धारण करने वाले अर्थात माता सरस्वती, पीताम्बर यानी कि पीला है अंबर जिसका अर्थात भगवान श्री कृष्ण। तो कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? तो नील गगन इसमें से बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। नील गगन जो है यह कर्मधारय समास का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, वार्षिकोत्सव शब्द में कौन सी संधि है? तो वार्षिक धन उत्सव, अ धन ओ मिला के ओ होता है दोस्तों, तो यण संधि में मैंने आपको बताया हुआ भी था, तो यण संधि में हो जाएगी आपकी वार्षिक उत्सव में। अगला है, किस शब्द में प्रोपसर्ग है? तो प्रस्तुत में ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जो है, जो प्रस्तुत है, प्रस्तुत में आपका प्रोपसर्ग हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बसंत की कोकिल मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो बसंत की कोकिल मुहावरे का सही अर्थ होता है यदा कदा प्रकट होने वाला, यानी कि कभी कभार दिखने वाला। अगला प्रश्न दोस्तों महत्वपूर्ण है कि पहाड़ी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? तो अगर आप किताबों में देखेंगे तो पहाड़ी हिंदी का जो विकास है वह शौरसेनी अपभ्रंश से भी माना जाता है और खस अपभ्रंश से भी माना जाता है। लेकिन जहाँ तक उम्मीदें हैं दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर दिया जाएगा। लेकिन शौरसेनी भी आपको किताबों में मिलेगा क्योंकि पहाड़ी हिंदी में कुमाऊनी और गढ़वाली दोनों ही आ जाती हैं, जिनका विकास दोस्तों शौरसेनी अपभ्रंश के ही एक शाखा खस अपभ्रंश से भी माना जाता है। तो इसलिए ये दोनों ही आंसर किताबों में आपको मिलते हैं, लेकिन अधिकतर किताबों में खस अपभ्रंश है तो हो सकता है आंसर आयोग भी सीधे। अगला है, सरकार किस भाषा का शब्द है? तो सरकार दोस्तों फारसी भाषा का शब्द हो जाएगा। तो ये थे आपके हिंदी के 20 क्वेश्चंस, आप लोग देख के बताइएगा कि आपको कैसे लगे। अब हम एक बार उत्तराखंड के क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद हम जीएस के क्वेश्चंस के ऊपर बात करेंगे। तो उत्तराखंड के भी आपके 40 क्वेश्चन थे राज्य संबंधी और सभी प्रश्न काफ़ी सरल थे। देखिए पहला प्रश्न है उत्तराखंड का, गोरखा शासनकाल में ब्राह्मणों पर लगने वाला कर क्या कहलाता था? तो कुसही नामक जो कर था यह ब्राह्मणों पर लगता था।
अगला प्रश्न है, कौन सा उत्तराखंड का लोक वाद्य यंत्र नहीं है? ढोल दमाऊ, रणसिंगा और हुड़का, ये तीनों ही क्या हैं? उत्तराखंड राज्य के लोक वाद्य यंत्र हैं, जबकि तानपुरा क्या है? उत्तराखंड राज्य का लोक वाद्य यंत्र नहीं है। अगला प्रश्न है, कालसी शिलालेख किससे संबंधित है? तो अशोक का शिलालेख है कालसी शिलालेख। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में चलने वाली चार धाम परियोजना किस कार्य से संबंधित है? तो सड़क निर्माण कार्य से यह संबंधित है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार की गोल्डन कार्ड योजना किससे संबंधित है? तो निःशुल्क उपचार से संबंधित है गोल्डन कार्ड योजना। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की साक्षरता दर कितनी है? तो 78.82% उत्तराखंड राज्य की साक्षरता दर रहने वाली है, मतलब है 2011 की जनगणना के अनुसार। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा वर्ष 2013 में महिला सशक्तिकरण के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई थी? तो निर्भया योजना 2013 में महिला सशक्तिकरण के लिए उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई थी, तो निर्भया आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कौन सा पोर्टल प्रारंभ किया गया था? तो hope portal helping out people everywhere portal launch किया गया था, पहले भी एग्जाम में पूछा गया है। उत्तराखंड के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? तो सुखवीर सिंह संधू जी हैं, तो ये भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन ये भी करंट अफेयर का है, संगीत के क्षेत्र में उत्तराखंड गौरव सम्मान को प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किसका चयन किया गया था सर्वप्रथम? तो सबसे पहले दोस्तों जो है नरेंद्र सिंह नेगी जी का चयन किया गया था, आपको यह याद रखना है, नरेंद्र सिंह नेगी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गढ़वाल में गोरखा शासन किन वर्षों के मध्य में रहा? तो 1804 से लेकर के 1815 तक गढ़वाल पर क्या रहा? गोरखों का शासन रहा था। अगला प्रश्न है, गढ़वाली समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो 1905 में गढ़वाली समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ हुआ था। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन चिपको आंदोलन पर आधारित हरी भरी उम्मीद शीर्षक पुस्तक का लेखक है? तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पहले पूछा चुका है। तो हरी भरी उम्मीद नामक जो शीर्षक है यह शेखर पाठक के द्वारा लिखी गई है, चिपको आंदोलन पर आधारित इस यह पुस्तक है हरी भरी उम्मीद नामक शीर्षक से, किसकी? शेखर पाठक जी की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तराखंड के पश्चिम दिशा में प्राकृतिक सीमा बनाती है? तो टोंस नदी जो है उत्तराखंड के पश्चिम में क्या करती है? प्राकृतिक सीमा अपनी बनाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड से संबंधित नहीं है? थारू, भोटिया और राजी, ये तीनों ही जनजातियां उत्तराखंड से संबंधित है, जबकि गद्दी जो है यह उत्तराखंड से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध का निर्माण किन नदियों के संगम पर हुआ है? तो भागीरथी और भिलंगना नदियों के संगम पर टिहरी बांध का निर्माण हुआ है। अगला हमारा प्रश्न है, मंदेरी भाली जल विद्युत परियोजना का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? तो भागीरथी नदी पर मंदेरी भारी जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड की किस उपजाति का निवास स्थान उच्च पर्वतों में नहीं है? तो तोलछा, सौका और मारसा, ये तीनों ही हमारे जो है जनजातियां जो हैं उपजातियां हैं, इनका निवास जो है उच्च पर्वतों में है, तो खुनका का नहीं होगा, खुनका आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गोविंद वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तराखंड में से किस जनपद में स्थित है? तो गोविंद वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है, कौन सा युग में सही नहीं है? लिपुलेख दर्रा पिथौरागढ़ में बिल्कुल सही है, तुंजन दर्रा चमोली में बिल्कुल सही है, ट्रेल दर्रा बागेश्वर में है, ये भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर सी दोस्तों बाड़ा होती है आपका उत्तरकाशी ना होकर यहाँ पे चमोली में, चमोली और तिब्बत के मध्य में स्थित है क्या बाड़ा होती, तो बाड़ा होती आपका सही नहीं होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भ्रंश लघु हिमालय और महान हिमालय को अलग करता है? यानी कि महान हिमालय और लघु हिमालय को अलग करता है दोस्तों क्या? एमसीटी की, यानी कि मेन सेंट्रल थ्रस्ट, यानी कि मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कोटादून किसमें अवस्थित है? तो कोटादून दोस्तों कहाँ? नैनीताल में स्थित है कोटादून और पाटलीदून दोनों। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में के कौन से जनपद का क्षेत्र मुख्यतः तराई में स्थित है? तो तराई मुख्यतः तराई भाबर वाला क्षेत्र माना जाता है उधम सिंह नगर जनपद के आसपास के क्षेत्र को, तो उधम सिंह नगर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का जनघनत्व कितना था? तो एक सौ नवासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर उत्तराखंड का जनघनत्व था। अगला प्रश्न ये भी करंट अफेयर का है, सितंबर 2023 में उत्तराखंड के बागेश्वर उपचुनाव में कौन सी उम्मीदवार विजयी हुई है? तो पार्वती दास, जो कि चंद्रनाथ दास जी की पत्नी है, वह अभी हाल ही में जो बागेश्वर उपचुनाव हुए थे उसमें विजयी हुई है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड से लोकसभा में कितनी सदस्य संख्या में सदस्य निर्वाचित होते हैं? लोकसभा में कितने सदस्य निर्वाचित हैं? डायरेक्टली पूछा गया तो पाँच सदस्य उत्तराखंड से निर्वाचित होते हैं। अगला प्रश्न है, श्यामला ताल उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो चंपावत जनपद में स्थित है श्यामला ताल। अगला हमारा क्वेश्चन है कि औरंगजेब ने सुलेमान सिकोह को प्राप्त करने के लिए पृथ्वीपति शाह के दरबार में किसको भेजा था? तो औरंगजेब ने सुलेमान सिकोह को प्राप्त करने के लिए पृथ्वीपति शाह के दरबार में दोस्तों किसको भेजा था? राम सिंह को भेजा था। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका मान राम सिंह सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गढ़वाल के व्यापक भूमि बंदोबस्त के लिए उत्तरदायी है? तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग दोस्तों ब्रैकेट आपका गढ़वाल के व्यापक भूमि बंदोबस्त के लिए उत्तरदायी है। अगला क्वेश्चन है, उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम क्या है? तो बाड़ाहाट क्या है? उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम है। अगला प्रश्न है, किन स्थान को प्राचीन शास्त्रों में मायापुरी कहा गया है? तो हरिद्वार को मायापुरी क्षेत्र भी कहा जाता है। अगला हमारा बयानबेवां प्रश्न है, निम्नलिखित परमार शासकों में से किसके पास महान सेनानायक माधो सिंह भंडारी थे? तो महीपति शाह के प्रसिद्ध सेनापति थे माधो सिंह भंडारी। अगला हमारा प्रश्न है, किस परमार शासक की संरक्षिका के रूप में गढ़वाल की नागकटी रानी शासन कर रही थी? तो पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका के रूप में नागकटी रानी रानी कर्णावती शासन कर रही थी। पृथ्वीपति शाह की कौन थी? माता थी। और महीपति शाह की कौन थी? पत्नी थी। अगला प्रश्न है, सिख गुरु रामराय को देहरादून में जमीन किस गढ़वाल नरेश ने प्रदान करी थी? तो फतेहपति शाह के द्वारा प्रदान की गई थी। अगला प्रश्न है, श्रीनगर गढ़वाल में शरण लेने वाला मुगल शहजादे का नाम क्या है? कौन किसने ली थी? सुलेमान शिकोह ने ली थी। सुलेमान शिकोह से संबंधित महीपति शाह, पृथ्वीपति शाह से संबंधित प्रश्न एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे गए हैं। मानोदय काव्य किसकी रचना है? तो मानोदय काव्य की जो रचना है दोस्तों यह किसके शासनकाल में रची गई थी? तो यह मान शाह के शासनकाल में रची गई थी मानोदय काव्य। ठीक है, सबसे प्रसिद्ध काव्य भी इसे माना जाता है। श्रीनगर या गढ़वाल के संस्थापक कौन थे? तो अजय पाल को गढ़वाल या श्रीनगर के संस्थापक के रूप में भी जाना जाता है। लाखामंडल किस जनपद में स्थित है? तो देहरादून जनपद में दोस्तों हमारा लाखामंडल स्थित है।
अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तराखंड के सर्वाधिक जिलों से सीमा साझा करता है? तो पौड़ी गढ़वाल जनपद उत्तराखंड के सर्वाधिक सात अन्य जनपदों से अपनी सीमा साझा करता है। और उत्तराखंड का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? श्रीनगर की स्थापना अजयपाल ने करी थी, बिल्कुल सही है। देखिए ऊपर प्रश्न भी पूछा गया था, यहाँ पे आंसर भी दिया गया है। चांदपुरगढ़ की स्थापना भानु प्रताप ने करी थी, बिल्कुल सही है। टिहरी गढ़वाल की स्थापना सुदर्शन शाह ने करी थी, बिल्कुल सही है। तो कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन नंबर सी इसमें से आपका सुमेलित नहीं होगा। अल्मोड़ा की स्थापना खनकपाल ने ना करके किसके द्वारा की गई थी अल्मोड़ा की स्थापना दोस्तों? भीष्म चंद के द्वारा अल्मोड़ा की स्थापना की गई थी। तो ये थे दोस्तों आपके उत्तराखंड के चालीस क्वेश्चन। अगर उत्तराखंड के प्रश्नों की बात करें तो उत्तराखंड भी काफ़ी बेसिक लेवल की और सरल लेवल की पूछी गई थी और सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम में मैक्सिमम टाइम पहले भी दोस्तों पूछे गए हैं। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स किए थे तो आपको उत्तराखंड के और हिंदी के क्वेश्चंस में किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी। अब हम थोड़ा बहुत जीएस के प्रश्नों के बारे में बात कर लेते हैं, जो जीएस के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे। इसमें भी कंप्यूटर के अच्छे खासे क्वेश्चन दोस्तों पूछे गए हैं। देखिए सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन जीएस वाला पोर्शन है चालीस नंबर का, ये जीएस में इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और आपका रीजनिंग वाला पोर्शन और थोड़ा बहुत करंट अफेयर भी पूछा गया है। इक्कीसवां प्रश्न है, एम एस वर्ड में नया खाली दस्तावेज खोलने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? तो कंट्रोल प्लस एन होती है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक जो है यह एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। अगला है डॉट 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 एक इंटरनेट सर्च इंजन है, तो गूगल क्या है, एक इंटरनेट सर्च इंजन है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, यदि महीने का तीसरा दिन सोमवार है तब निम्न में से कौन सा इस माह की इक्कीस तारीख से पांचवा दिन होगा? तो इक्कीस तारीख से पांचवा दिन दोस्तों आपका बुधवार होगा। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला है आपका विलुप्त संख्या को आपको ज्ञात रखना है, तो सतानवे दोस्तों आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि अगर आप एक में आठ जोड़ेंगे नौ हो रहा है, नौ में आठ जोड़ेंगे सत्रह हो रहा है, फिर सत्रह में सोलह जोड़ेंगे तैंतीस हो रहा है, और तैंतीस में फिर से सोलह जोड़ेंगे तो दोस्तों उनचास हो रहा है, फिर उनचास में दोस्तों अगर आप चौबीस जोड़ेंगे तो तिहत्तर हो रहा है, तिहत्तर में चौबीस जोड़ेंगे तो सत्तानवे हो रहा है, और उसके बाद में फिर आप सतानवे में छब्बीस जोड़ छत्तीस जोड़ेंगे तो एक सौ उनतीस हो रहा है, तो सतानवे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा छब्बीसवां प्रश्न है, सही विकल्प चुनिए जो श्रेणी को पूर्ण करता है, तो जी टी एच एस ये आपका सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों A B C D E F G H ऐसे करके आपको सीक्वेंस बनाने हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पे यू है, S T S T U V W X Y Z ऐसे करके एक कॉलम आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, श्याम सात किलोमीटर उत्तर की तरफ जाता है, फिर वह दाएं मुड़कर तीन किलोमीटर जाता है, फिर वह अपने दाएं हाथ की तरफ मुड़कर सात किलोमीटर आता है, तो श्याम अपनी प्रारंभिक अवस्था से कितनी दूरी पर है? तो यह तीन किलोमीटर की दूरी पर होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पिता एवं पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात एक है, चार साल बाद यह अनुपात चार अनुपात एक हो जाता है, तो वर्तमान में पिता और पुत्र की आयु का योग कितना होगा? तो अगर आप एक्स और वाई का मान के करते हैं तो बत्तीस आपका वर्तमान में पिता और पुत्र की आयु का योग आ जाएगा, ठीक है। Seven x plus four upon x plus four is equal to four plus one ऐसे करके आप करके एक्स की वैल्यू फोर आ जाएगी। तो अगर आप वर्तमान अनुपात निकालेंगे तो seven x plus one x करेंगे तो अट्ठाईस और चार बत्तीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत रत्न पुरस्कार किस देश द्वारा दिया जाता है? तो सरल सा प्रश्न है, भारत के द्वारा ही दिया जाता है।
ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा होता है दोस्तों? तो जो सॉफ्टवेयर होता है यह एक क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक क्या होता है? सॉफ्टवेयर होता है। अगला है डॉट डॉट भंडारण का एक उपकरण है, तो हार्ड डिस्क ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्या है? भंडारण का एक उपकरण होती है। अगला क्वेश्चन है, सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? तो सिमुक सातकर्णी जो है वह सातवाहन वंश के संस्थापक थे। अगला प्रश्न है, अकबर ने दीन इलाही धर्म की शुरुआत किस वर्ष की थी? तो पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में करी थी। कौन कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस का सदस्य नहीं था? तो विलियम वेडरबर्न जो था कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस का सदस्य नहीं था। उन्नीस सौ पाँच के बंगाल विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कर्जन था, आप सभी को पता होगा। सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो रूसो की पुस्तक है सोशल कॉन्ट्रैक्ट। अगला है बैलाडीला नामक निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो बैलाडीला जो है लौह अयस्क की खदानों के लिए प्रसिद्ध है। यू आकार की घाटी का निर्माण कौन सा भूआकृतिक कारक करता है? तो हिमानी के द्वारा किया जाता है। किस भारतीय राज्य में सबसे लंबी तटरेखा है? तो गुजरात सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। गुरु शिखर दोस्तों अरावली पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी के रूप में गुरु शिखर को जाना जाता है। वेदा जनजाति दोस्तों मुख्यतः श्रीलंका में पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि चित्रानुसार बताइए कि कितने शिक्षक युवा बेरोजगार हैं। तो शिक्षक युवा दोस्तों ट्रायंगल में दर्शाया गया है और रोजगार वाला ये बड़ा वाला कॉलम अगर आप छोड़ देंगे, बाकी पिछड़े वर्ग का युवा भी छोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे? ग्यारह आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न है ए इंटू बी का अर्थ है बी ए की माँ है, ए प्लस बी का अर्थ है बी ए का पति है और तब एम एन का बेटा है। तो कौन सा कथन सही है? तो ये दोस्तों आप कर लीजिएगा, ऑप्शन इसमें से एक ऑप्शन सही हो जाएगा। मृच्छकटिकम किसके द्वारा लिखी गई है? तो शूद्रक की द्वारा लिखी गई है दोस्तों क्या, मृच्छकटिकम। अगला है संविधान के किस संशोधन से यह स्पष्ट किया गया है कि प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की संख्या लोकसभा की कुल शक्ति की पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है? तो इक्यानवे संविधान संशोधन के द्वारा यह तय किया गया था। कौन सा संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय दोस्तों? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में हमारा क्या है, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय स्थित है। अगला प्रश्न है दो हज़ार उन्नीस के नागरिकता संशोधन अधिनियम के अनुसार निम्नलिखित में से किस देश के अवैधानिक प्रवासी नागरिकता के लिए अर्हित नहीं होंगे? तो श्रीलंका के जो अवैधानिक प्रवासी हैं वह नागरिकता के लिए अर्हित नहीं होंगे, बाकी अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के लिए था ये, ठीक है। अगला है भारत सरकार द्वारा स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम जो दोस्तों था दोस्तों आपका दो हज़ार सोलह में प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है भारत सरकार योजना आयोग के अंतिम अध्यक्ष कौन थे? तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया जी जो थे हमारे भारत सरकार योजना आयोग के अंतिम अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है किस वर्ष भारत में पेटेंट अधिनियम लागू किया गया था? तो पेटेंट अधिनियम दोस्तों वैसे उन्नीस सौ सत्तर बहत्तर में लागू किया गया था, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होना चाहिए। भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन में सर्वप्रथम पंचवर्षीय योजना को प्रारंभ किया गया था। भारत सरकार द्वारा बीस सूत्री कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो भारत सरकार द्वारा बीस सूत्री कार्यक्रम जो है दोस्तों यह उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रारंभ किया गया था। ईडन गार्डन मैदान कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है। एमसीसी जो मेलबर्न क्रिकेट अकेडमी है दोस्तों कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की सबसे पुरानी अकादमी है। पेले किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित खिलाड़ी थे पेले। स्प्रिंगफील्ड कॉलेज किस देश में स्थित है? तो स्प्रिंगफील्ड जो आपका कॉलेज है यह दोस्तों यूएसए यानी कि अमेरिका में स्थित है। स्कूल ऑफ लेपजिंग किस देश में इसमें स्थित है दोस्तों? तो ये आपका जर्मनी में स्थित है, ठीक है। तो ये कुछ अलग प्रकार के क्वेश्चन इस बार पूछे गए थे, डायरेक्टली स्कूलों के या कॉलेजों के नाम पूछ लिए गए थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों अठारह सौ अड़हत्तर का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जब पारित किया गया था उस टाइम पे भारत के गवर्नर जनरल एवं वाइसराय कौन थे? तो लॉर्ड लिटन थे। अगला है राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्लाह खां को किस मामले में फांसी दी गई थी? तो काकोरी षड्यंत्र केस में इनको फांसी दी गई थी। और आज का दोस्तों आपका जो लास्ट क्वेश्चन था वह था निम्नलिखित में से कौन एक मराठी राष्ट्रवादी लेखक था? तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग विष्णु शास्त्री चिपलूणकर जी आपके एक मराठी राष्ट्रवादी लेखक थे। तो ये था दोस्तों आपका ओवरऑल पेपर, जिसमें हिंदी के आपके बीस प्रश्न पूछे गए थे, उत्तराखंड के चालीस प्रश्न पूछे गए थे और चालीस प्रश्नों के दोस्तों आपके जीएस वाला सेक्शन पूछा गया था। तो पूरा सौ नंबर के जो क्वेश्चंस था वो मैंने दोस्तों आपको करवा दिया है। बाकी आपका अगर आज का पेपर था तो आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और मेरे हिसाब से दोस्तों पेपर का जो लेवल था वह बिल्कुल ईजी था, सरल था। बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अच्छे से किए होंगे तो आपको कोई भी समस्या नहीं आनी चाहिए थी। लेकिन दोस्तों आपको यह बात याद रखनी है कि जो बंदीरक्षक का एग्जाम पेपर है यह बिल्कुल आपका फिजिकल बेस्ड एग्जाम पेपर रहने वाला था, क्योंकि इसमें आपका फिजिकल है, फिजिकल के मार्क्स भी जुड़ने वाले हैं और रिटर्न के मार्क्स भी जुड़ेंगे, तभी आपका फिर फाइनल रिजल्ट आएगा, जो कि जल्द ही आपको देखने को भी मिल जाएगा। बाकी अगर आपको किसी भी आंसर में कोई भी कमी लगती है या आपको कोई भी गलती लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर ये नहीं ये होना चाहिए। बाकी दोस्तों आप लोगों के सुझाव आमंत्रित हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। धन्यवाद।